आज की स्वीट डिश में है Mohanthal. तो हमने सबसे पहले यहाँ ले लिया एक बाउल, उसमें ले लेंगे दो कप बेसन ले ले रही हूँ मैं, इसमें छान कर लेना है बेसन को अच्छे से भर कर। फिर लिया है यहाँ पर थ्री टेबल स्पून जितना मेल्टेड घी घी को मेल्ट करके ही लेना है ताकि मेजरमेंट ना बिल्कुल परफेक्ट बैठे। एंड एक टेबल स्पून को अगर नॉर्मल चम्मच से देखें ना तो तीन चम्मच जितना होगा। एंड दूध को भी इसी मतलब टेक्सचर में मेज़रमेंट में लेना है। एंड जो दूध है ना वो रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। इनको ना पहले जैसे घी डाला ना तब पाँच मिनट मसल लिया और दूध डालने के बाद भी पाँच मिनट मैंने मसल लिया। एंड इस तरीके का हो जाएगा ना, इसमें गुठलियाँ दिख रही है ना काफ़ी, तो इसे हमें छान लेना है। इसको बस छानने में थोड़ी मेहनत लगती है। एंड छन जाएगा ना तो इसके बाद ना इसका टेक्सचर बहुत ही अलग दिखेगा, ऐसा लगेगा ना कि सूजी है ये, बिल्कुल दानेदार। देखिए इस तरीके से इसे मैंने अलग कर दिया। एंड इसको ना आप ढककर दस मिनट रेस्ट पर रख देंगे, इससे बहुत ही अच्छा वाला रिजल्ट मिलता है। एंड देखिए इस तरीके से ढककर मैंने रख दिया इसको रेस्ट पर। फिर लेंगे कढ़ाई, इसमें ना मैंने वन फोर्थ कप से ना यहाँ पर घी ले लिया हुआ है, यानी कि थ्री फोर्थ कप घी लिया हुआ है मैंने। अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आता है तो आप ऐसे ले लो, बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट बैठेगा। इसके बाद जब घी गर्म हो जाएगा ना तो हमने जो बेसन अभी दानेदार बनाया था ना उसको ऐड कर लेना। फिर इस तरीके से ना चलाना है, लो टू मीडियम फ्लेम रखना है। तला है ना जो आपका अगर कढ़ाई का मोटा है ना तो आप थोड़ा हल्का हाई कर सकते हो, लेकिन अगर तला पतला है तो लो फ्लेम पर ही इसे पकाइए ताकि जल ना जाए। एंड ना इसको इस तरीके से लगातार चलाते रहना है। चलाते रहने से क्या होगा ना, ये जलेगा भी नहीं और हर तरफ से हो जाएगा। इसकी सुगंध ना बहुत ही अमेजिंग वाली आने लगती है किचन में जब ये भुनने लगता है ना अच्छे तरीके से। इसको चलाते रहेंगे ना, चलाते चलाते इसमें काफ़ी हल्कापन सा हो जाएगा। देखिए अब का, काफ़ी गीला हो गया, पहले काफ़ी ड्राई ड्राई लग रहा था। घी ना इसमें ज़्यादा नहीं डालना, वरना जमने में ना इसको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने कर लिया है, काफ़ी हल्का हल्का हो रहा है, धीरे धीरे चलाते जाएंगे। एंड दानेदार टेक्सचर आपको दिख ही रहा होगा, काफ़ी दानेदार दानेदार सा दिख रहा है। इसको इसी तरीके से चलाते रहना। देखिए काफ़ी हल्का हल्का फील होने लगेगा। इस वक्त आपको चलाते रहना है, इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसे थोड़ा सा हाई फ्लेम पर करके चला दोगे ना तो इसमें अच्छा वाला टेस्ट एंड कलर भी आ जाएगा, बहुत ही अमेजिंग। तो इस तरीके से ना मैंने एक मिनट चला दिया था खाली। फिर इसमें ऐड करेंगे ना मिल्क। मैंने यहाँ पर मिल्क रूम टेम्परेचर पर लिया है, आधा कप मिल्क लिया हुआ था मैंने। एंड अब इसको ना धीरे धीरे करके ना देखिए एक बार जब डालेंगे ना तो इस तरीके का हो जाना है, फिर दूसरी बार डालना है। एंड दूसरी बार के बाद जब इस तरीके से हो जाए फिर तीसरी बार डालना है, मतलब सारा है ना थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर पूरा हाफ कप मिल्क ऐड कर दिया है। इसमें इस तरीके से चलाते चलाते देखिए काफ़ी दानेदार हलवा लग रहा है। आप चाहो ना तो इसमें ऐसे भी शुगर यानी जो हम चाशनी बनाएंगे ना उसे ऐड करके हलवे की तरह खा सकते हो, बहुत ही अमेजिंग लगता है। दानेदार तो बहुत ही अमेजिंग बना है। तो इसमें जो चाशनी ऐड करेंगे ना उसको बनाने के लिए लिया है मैंने एक कप चीनी लिया और आधा कप पानी ले लिया है। एंड एक तार की चाशनी बनानी है हमें। मैंने थोड़ा सा यहाँ पर फूड कलर ले लिया है, आप चाहो तो केसर के धागे ले सकते हो। एंड इसको मिक्स करने के बाद ना जब ये उबलने लगेगा ना तो इसको ना दो मिनट के लिए ना हाई फ्लेम पर पका देना है। इस तरीके से एक तार की चाशनी बन जानी चाहिए एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी। फिर देखिए यहाँ पर ये ठंडी हो गई, इसे ना थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। जो हमने ये बेसन भुना था, बेसन भुन जब एकदम ठंडा हो जाएगा ना, मतलब एकदम भी नहीं, नॉर्मल ठंडा हो जाएगा तभी इसमें ये ऐड करना है, नहीं तो ना अच्छा नहीं बनकर रेडी होगा, थोड़ी ना प्रॉब्लम होने लगेगी, जमेगा नहीं है। तो जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब इसमें हम चाशनी ऐड कर देंगे। चाशनी ऐड करने के बाद ना गैस की फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया था। फिर इस तरीके से ना चला लेना है, ड्राई कर लेना है इसको। जब ये ड्राई हो जाएगा ना फिर इसके बाद देखिए थाली लिए मैंने इसमें लगा लिया है बटर पेपर एंड यहाँ पर काजू बादाम गार्निश कर लेने मैंने इस तरीके से कट कर लिया था।
एंड आप चाहो तो ना चांदी की परत भी लगा सकते हो। मैंने यहाँ पर सिर्फ काजू बादाम से इसको डेकोरेट किया एंड बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा था देखने में, खाने में इसका टेस्ट ना सच में बहुत अमेजिंग था। इसको बना के ना ज़रूर ट्राई करना। एंड हाँ, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर न्यू हैं तो मेरी वीडियो को like share subscribe and comment जरूर कीजिए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगे तो शेयर करना एंड कमेंट करना कि आपके बनाने पर कैसी बनी। एंड इस तरीके से ना मैंने ऊपर से भी काजू बादाम इस तरीके से चॉप करके गार्निश कर दिया है। फिर इसको ना सेट होने के लिए रख दिया था मैंने इसको पाँच से छः घंटे के लिए सेट करने के लिए। एंड ये सेट हो गया। इस तरीके से ना मैंने कट लगा लिया था। कट लगाने के बाद ना बहुत ही ईजिली निकल जाता है। इसको नाइफ के हाथ से ना आप थोड़ा सा खाली उचकाओगे ना ये बिल्कुल ईजिली निकल जाएगा। देखिए इस तरीके से निकालेंगे ना सारे के सारे निकल जाएंगे। खाने वाला ना तो खुश हो जाएगा इसको खाकर। एंड दानेदार टेक्सचर में बनकर रेडी है हमारा Mohanthal. बना के जरूर ट्राई करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।